सिमरिया प्रखंड के केंदू गांव का रहने वाला आरक्षित चौसठ रामचंद्र गंझू जैप सेवन का जवान है, जो कि लिम्फोमा कैंसर नामक बीमारी से पीड़ित है और वर्तमान में आतंकवाद निरोधक दस्ता झारखंड धुर्वा में पदस्थापित है। रामचंद्र गंझू की पत्नी नमिता मदद की आस के लिए दर दर भटक रही हैं। रामचंद्र विगत पिछले एक साल से कैंसर से जूझ रहा है, जिसके इलाज के लिए उसके परिजन वेल्लोर लेकर गए, जहां करीब 10 लाख रुपए खर्च करने के उपरांत बीमारी पर काबू नहीं पा सके। उनकी पत्नी नमिता रोते हुए बताती हैं कि वहां के चिकित्सकों ने करीब 20 लाख रुपए का एस्टिमेट बनाकर दिया था, जिसे वहन करने में हम लोग सक्षम नहीं हैं।
मेरा तो एक साल से लिम्फोमा कैंसर बीमारी हो गया है, जो कि जिसका इलाज सीएमसी वेल्लोर हेमटोलॉजी विभाग से दिखा रहे हैं। और तकरीबन वहाँ साल भर से मैं वेल्लोर में था और फ़िलहाल जितना पैसा था नगद कैश घर का जमा पूंजी सब गार्जियन लोग पूरा लगा दिए। और मेरा पास पैसा एक भी रुपया खाने तक का भी नहीं बचा है, लॉज का देने के भी नहीं बचा है। मैं तो जैप सेवन के जवान हूँ, फ़िलहाल एटीएस धुर्वा रांची में स्थापित हूँ। विभाग द्वारा अभी तो कुछ नहीं मिला है, कि चिट्ठी बना दी है मगर अभी तक कुछ नहीं मिला है। यही हम मांग करते हैं कि मेरा इलाज में जो खर्च आ रहा है उसको कुछ किया जाए, हम और ज़्यादा मांग का करें।
एक साल से परेशानी है और इतना इलाज करवा रहे हैं, इतना पैसा ख़त्म हो गया, हम लोग का सारा पैसा ख़त्म हो गया है। अब हम लोग पैसा के चलते हुए वेल्लोर से यहाँ घूम गए हैं। अब पैसा नहीं रहने के कारण यहाँ पेशेंट लेके घर आ गए हैं। कैंसर बोले हैं हस्बैंड का कैंसर हो गया है, तो क्या करें हम लोग का समझ में नहीं आ रहा है, पैसा नहीं रहने के कारण।
जैप सात में रामचंद्र गंझू आतंकवादी निरोधक दस्ता में काम करते थे। एक साल से लगभग इनको लिम्फोमा कैंसर हो गया है। विभाग के द्वारा किसी तरह का कोई सहयोग नहीं मिला है। इनके परिवार के लोग वेल्लोर भी ले गए, सीएमसी वेल्लोर ले गए, जहां पर नौ से दस लाख रुपया घर का जमा पूंजी, बकरी, छगरी, गाय सब बेच दिए और इलाज करवाए। उसके बाद जब इनके पास पैसा नहीं रहा तो ये थक हार करके आज घर चले आए हैं। हम तमाम समाज सेवियों से आग्रह करते हैं कि आप लोग बढ़ चढ़ करके इनके परिवार को, इन रामचंद्र गंझू को बचाने की आप कृपा करें। देखिए, इनके बीच में इनकी पत्नी है, छोटे-छोटे बच्चे हैं जो अनाथ हो जाएंगे। अगर आप थोड़ा-थोड़ा सा भी मदद कर दीजिएगा तो इनका ज़िंदगी बच सकता।
इस मुसीबत के मार से उनका पूरा परिवार टूट चुका है। परिवार को लोगों से एक अंतिम विकल्प गुहार लगाने के सिवा कुछ नहीं सूझ रहा है। अभी तक उन्हें किसी भी तरह की सरकारी सुविधा का लाभ नहीं मिला है। Punjab kesari TV के लिए चतरा से अशोक तुलसियान की रिपोर्ट।